Good morning. ये इतिहास का पंद्रहवां पार्ट है और चलिए हम लोग कुछ तथ्यों को लेते हैं। जैन धर्म के कितने संप्रदाय हुए? दो या तीन? और नेक्स्ट तथ्य है, प्रश्न है, श्वेतांबर और दिगंबर किसके संप्रदाय हैं? जैन धर्म या बौद्ध धर्म? श्वेतांबर को किस दूसरे नाम से जाना जाता है? तेरापंथी या समैया। और दिगंबर को किस अन्य नाम से जाना जाता है? समैया या तेरापंथी। और जैन धर्म पुनर्जन्म एवं कर्मवाद में विश्वास करता है या नहीं? क्योंकि इस तरह के प्रश्न मिलाने के लिए आता है। जैन धर्म में उपवास द्वारा शरीर के त्याग को क्या कहते हैं? संलेखना या तेरा पंथ। दक्षिण भारत में जैन धर्म का विकास किन राजाओं के द्वारा हुआ? राष्ट्रकूट या पाल। गुजरात एवं राजस्थान में जैन धर्म ग्यारहवीं शताब्दी में लोकप्रिय हुआ? ग्यारहवीं शताब्दी या पंद्रहवीं शताब्दी। उज्जैन एवं मथुरा किस धर्म का प्रमुख केंद्र था? जैन का या बौद्ध का? प्रथम जैन तीर्थंकर कौन है? ऋषभदेव या अजितनाथ? ऋषभदेव को किस अन्य नाम से जाना जाता है? आदिनाथ या पार्श्वनाथ? तेईसवें तीर्थंकर जैन धर्म के कौन हैं? पार्श्वनाथ या अरिष्टनेमी?
जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर कौन है? महावीर स्वामी या अरिष्टनेमी? अरिष्टनेमी जैन धर्म के कैवें तीर्थंकर हैं? बाईसवें या तेईसवें? जैन परंपरा के अनुसार अरिष्टनेमी भागवत के किसके समकालीन थे? वसुदेव कृष्ण के या हलधर राम के? प्रथम जैन सभा किसके शासनकाल में हुआ? चंद्रगुप्त मौर्य या अशोक? प्रथम जैन सभा कहां संपन्न हुई? पाटलिपुत्रा या गुजरात? किस जैन सभा में बारह अंगों का संपादन हुआ? प्रथम सभा में या द्वितीय सभा में? जैन धर्म दिगंबर एवं श्वेतांबर में दो हिस्सों में बट गया, किस सभा में? प्रथम सभा में या द्वितीय सभा में? स्थूलभद्र एवं संभूति विजय का संबंध किस जैन सभा से है? प्रथम से या द्वितीय से? देवर्दी क्षमा शर्मन का संबंध किस जैन सभा से है? द्वितीय सभा से या प्रथम सभा से? द्वितीय जैन सभा किस स्थान पर हुआ? वल्लभी गुजरात में या पाटलिपुत्र में? द्वितीय जैन सभा कब हुआ? पांच सौ तेरह ईस्वी को या आठ सौ तेरह ईस्वी को? प्रथम जैन सभा कब स्थापित हुई? तीन सौ ईस्वी पूर्व या चार सौ ईस्वी पूर्व?
वैदिक ग्रंथ ऋग्वेद में कितने तीर्थंकरों का उल्लेख मिलता है? दो या चार? ऋषभ देव तथा अरिष्टनेमी का उल्लेख किस वेद में मिलता है? ऋग्वेद या यजुर्वेद? तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में अगला प्रोसीड करेंगे। Thank you.